देखिए, जब आप अपने iPhone के एप्पल आईडी का पासवर्ड चेंज करने जाते हैं तो वहाँ पर आपको इस तरीके से सिक्योरिटी डीले इन प्रोग्रेस का ऑप्शन दिखता है एंड यहाँ पर टाइमर लगा होता है। बेसिकली ये टाइमर इसलिए आता है क्योंकि आपने stolen device protection feature on करके रखा था। यानी कि अगर ये फीचर आप ऑन कर देते हैं और आपका फ़ोन कोई चोरी कर लेता है तो सामने वाला बंदा आपके एप्पल आईडी का पासवर्ड चेंज नहीं कर पाएगा, जिससे आप अपनी एप्पल आईडी की लोकेशन पता कर पाएँगे किसी और फ़ोन से कि आपका फ़ोन कहाँ पर है। ठीक है, तो इसलिए ये प्रोटेक्शन ऑन होता है। अब जब तक ये ऑन है तो आप अपने एप्पल आईडी का पासवर्ड चेंज नहीं कर सकते हैं। अब आप ऑफ करेंगे तो यहाँ पर इस तरीके से प्रोग्रेस लिखकर आता है, एक घंटे का टाइमर लिखकर आता है। तो मैं आपको एक बात बता दूं, कोई भी वीडियो पर ट्रस्ट मत कीजिए कि वो ये डील हटाएंगे। आपको एक घंटा यहाँ पर इंतज़ार करना है, जब तक ये टाइमर एंड नहीं होता है तब तक आपको वेट करना है। टाइमर जैसे ही एंड होगा यहाँ पर आप डन करेंगे एंड यहाँ से फिर इस फीचर को ऑफ करें। ध्यान रखें इस फीचर को ऑफ करें एंड इसके बाद आप जाएं अपनी एप्पल आईडी का पासवर्ड चेंज करें, आप चेंज कर पाएंगे, बट एक घंटा का वेट आपको करना ही होगा।